तो भाई लोग अपना गेम आ चुका है और साथ में बहुत सारे नए नए फीचर्स भी आए हैं और नए नए सेटिंग्स भी आए हैं। तो जो भी गेम में नया सेटिंग्स आया है या फिर नया फीचर आया है, उन सबको इस वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ और साथ में आपको एग्जांपल भी दिखाऊंगा कि कौन सा सेटिंग या फिर फीचर कैसे काम करता है, ताकि आप अच्छे से समझ पाओ और ये डिसाइड कर पाओ कि वो सेटिंग जो है आपको यूज करना है या फिर नहीं करना है। तो भाई लोग अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना मत भूलना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन होगा या फिर कोई सुझाव होगा, मतलब सजेशन होगा, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। तो चलो फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग जो पहला नया फीचर गेम के अंदर ऐड हुआ है वो है क्विक थ्रो का। आप यहाँ पे देख सकते हो, आप इसका इंस्ट्रक्शन भी समझ सकते हो क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करके, लेकिन मैं उससे अच्छा आपको एग्जाम्पल के साथ समझा दे रहा हूँ। तो अब आपको नेड या फिर स्मोक करने के लिए सिर्फ उस पर क्लिक करके होल्ड रखना है और जैसे ही रिलीज करोगे तो आपका नेड या फिर स्मोक ऑटोमेटिक हो जाएगा जब ये फीचर आपके गेम में इनेबल रहेगा। तो, तो भाई लोग I hope अब आप इस फीचर को समझ गए होंगे। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की ओर जो गेम में नया ऐड हुआ है। तो गेम का नेक्स्ट नया फीचर है थ्रोएबल्स क्विक व्हील। आप यहाँ पे देख सकते हो और इसका भी इंस्ट्रक्शन आप क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करके समझ सकते हो, लेकिन उससे अच्छा मैं आपको समझा दे रहा हूँ। तो जब आप इसे स्विच मोड पे रखोगे तो आप नेड, मॉली, स्मोक किसी के तरफ भी स्वाइप करके उसे स्विच कर पाओगे, लेकिन जब आप इसे थ्रो मोड पे रखोगे तो थ्रो मोड पे करने के बाद आप डायरेक्ट थ्रो भी कर सकते हो, मतलब कि नेड, मॉली, स्मोक किसी के तरफ भी स्वाइप करके, थोड़ा सा लंबा स्वाइप करके उसे डायरेक्ट थ्रो भी कर सकते हो। तो ये फीचर मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में बताना। तो जो नेक्स्ट नया फीचर ऐड हुआ है वो है मार्क स्टाइल, यहाँ पे देख सकते हो। तो पहले मॉडर्न मार्क स्टाइल का एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब आप मार्क करोगे तो आपका मार्क कुछ ऐसा दिखेगा, लेकिन जब आप क्लासिक मार्क स्टाइल सिलेक्ट कर लोगे तो आपका मार्क कुछ ऐसा दिखेगा। तो मुझे तो मॉडर्न मार्क स्टाइल ज़्यादा अच्छा लग रहा है, आपको कौन सा लग रहा है आप मुझे कमेंट्स में बताना। तो चलते हैं नेक्स्ट नए फीचर की ओर जो गेम में ऐड हुआ है। मेन स्क्रीन ऑडियो मार्कर, ये भी एक नया फीचर है जो गेम के अंदर ऐड हुआ है। तो इसे मैंने क्लासिक पे सेलेक्ट करके रखा है और अभी आप इसका एग्जांपल देख सकते हो। अभी आपको स्क्रीन पे एनिमी का फुटप्रिंट दिख रहा होगा और ये एनिमी के पोजीशन के हिसाब से मूव होते रहेगा। तो ये काफ़ी यूजफुल फीचर है, जो लोग बिना हेडफोन के खेलते हैं उनके लिए ये काफ़ी यूजफुल फीचर रहेगा। तो ये फीचर आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में बताना। तो चलते हैं नेक्स्ट फीचर की ओर। तो नेक्स्ट फीचर है ऑटो मार्क हिट लोकेशन और इसे मैंने अभी इनेबल कर लिया है और इसका एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सामने एनिमी है और जैसे ही मैं उसे मारूंगा तो उसका लोकेशन ऑटोमेटिक मार्क हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चलते हैं नेक्स्ट नए फीचर की ओर जो गेम में ऐड हुआ है। तो नेक्स्ट फीचर है हॉरिजॉन्टल स्वाइप एसेलरेशन और आप इसका एग्जांपल देखना। अभी मैंने इसे इनेबल कर रखा है और इनेबल करने के बाद जब मैं अपना स्क्रीन मूव कर रहा हूँ, मतलब हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा हूँ, तो बहुत फास्ट मूव हो रहा है। एम जो मूव हो रहा है बहुत फास्ट मूव हो रहा है। और जब मैं इसे डिसेबल कर दूंगा तो डिसेबल करने के बाद आप एग्जाम्पल देखना, तो अभी मैं इसे डिसेबल कर रहा हूँ और डिसेबल करने के बाद जो स्क्रीन मूव कर रहा हूँ तो उतना फास्ट मूव नहीं हो रहा है जितना कि पहले हो रहा था। तो ये सेटिंग आप अपने हिसाब से रख सकते हो, मुझे तो कुछ खास पसंद नहीं आया। तो चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की और जो नया गेम में ऐड हुआ है। तो नेक्स्ट सेटिंग है मैच ऑटो मैसेज का, और इसका भी डिटेल आप क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करके पढ़ सकते हो, लेकिन इसका जो एग्जाम्पल है वो मुझे मैच में नहीं मिला है तो इसलिए मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ, लेकिन आप पढ़ के समझ सकते हो। और चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की और जो गेम में ऐड हुआ है। तो नेक्स्ट फीचर है होल्ड टू ओपन मैप का। तो इसे मैंने अभी इनेबल कर लिया है और मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। जब आप गेम में मैप पे टैब एंड होल्ड करोगे तो आपका मैप ओपन होगा और जैसे ही होल्ड हटाओगे तो आपका मैप क्लोज हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की ओर। तो नेक्स्ट फीचर है शो थ्रोएबल ट्रेजेक्ट्री लाइन। तो इसका एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैंने इसे इनेबल कर लिया है और जब आप हाथ में अपना नेट या फिर स्मोक पकड़ोगे तो उसका जो ट्रेजेक्ट्री लाइन है वो दिखेगा। मतलब पिन, अगर आप पिन नहीं खींचोगे तो भी उसका ट्रेजेक्ट्री लाइन दिखेगा, और जब आप इसे डिसेबल कर लोगे तो आपको ट्रेजेक्ट्री लाइन नहीं दिखेगा, सिर्फ जब पिन खींचोगे तब दिखेगा। तो भाई लोग ये थे कुछ नए फीचर्स जो कि गेम के अंदर ऐड हुए हैं। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।